किसान एकता जिंदाबाद। किसान एकता जिंदाबाद। काले कानून वापस लो। काले कानून वापस लो। किसान एकता जिंदाबाद। किसान एकता जिंदाबाद।
नमस्कार, स्वागत आप सभी दर्शकों का। मैं हूं आपके साथ रमेश जाखड़ और इस वक्त मैं आपको बता दूं कि दिल्ली के लिए रवाना हो रहा हूं क्योंकि किसान आंदोलन लगातार जो किसान दिल्ली की सीमा पे डटे हुए हैं, Haryana दिल्ली की बॉर्डर पे अगर बात करें और पंजाब दिल्ली की बॉर्डर की अगर बात करें तो लगातार किसान वहां पे डटे हुए हैं अपनी मांगों को लेकर के। अगर बात करें तो गांव के गांव जो है वो अब किसानों के समर्थन में उठ खड़े हुए हैं। कोई किसी तरह से सहयोग कर रहा है, कोई किसी तरह से सहयोग कर रहा है। अगर गांव की बात करें तो मेरे खुद के गांव भरोखां से धरनारत किसानों के लिए गेहूं इकट्ठा किया गया था और चाय चीनी का सामान जो नित्य यूज की जो वस्तुएं हैं वो इकट्ठा करके धरनारत किसानों के लिए भेजी गई थी। उसके बाद मेरे खुद के गांव के किसानों ने एक फैसला लिया है। मेरे पीछे आप तस्वीर देख सकते हैं, ये तमाम किसान जो हैं दस से पंद्रह की संख्या में किसान जो है वो दिल्ली की ओर कूच कर रहे हैं और दिल्ली में किसान धरना को समर्थन करने के लिए मेरे गांव से अच्छी खासी भागीदारी मैं इसको कह सकता हूं, क्योंकि एक छोटा सा गांव है और उस छोटे से गांव से दस से पंद्रह किसान अगर दिल्ली की ओर जाते हैं तो अच्छी खासी भागीदारी हम कह सकते हैं। ये देखिए तस्वीरें आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से युवा किसान जो है हमें यहाँ पे ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं। युवा किसानों की अच्छी खासी भागीदारी उस धरने के अंदर रहने वाली है। अब अगर बात करूं तो तीन से चार दिन का रूट टूर बना करके ये तमाम किसान जो है वो चले हैं और इनके साथ साथ ही कवरेज के लिए वहां पे दिल्ली जा रहा हूं और पल पल की अपडेट आपको K Haryana के माध्यम से देता रहूंगा कि आखिर क्या कुछ हालात वहां पे दिल्ली पे बने हुए हैं। और अभी एक लेटेस्ट अपडेट मैं आपको बता दूं कि जो Haryana सरकार, जो सरकार के साथ किसानों की बातचीत चल रही थी वो लग, लगभग लगभग विफल सी ही साबित हुई है, क्योंकि मांगे नहीं मानी गई और कुछ दिनों की मोहलत सरकार ने मांगी है और किसानों का कहना है कि आप मोहलत लीजिए, हम भी वहीं पे डटे रहेंगे। तो ऐसे में उसके आगे क्या कुछ किसानों का फैसला होता है वो पल पल की अपडेट मैं आपको देता रहूंगा। और आपसे अनुरोध है कि जो भी K Haryana की वीडियो है, चाहे वो लाइव स्ट्रीम आए, चाहे वो अपलोडेड वीडियो आए, उसको शेयर करना ना भूलें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ऐसे में अगर बात करूँ तो मेरे गांव की अच्छी खासी भागीदारी इस किसान धरना में रहने वाली है। अगर आपके गांव से भी इसी तरह से किसान धरना पे किसान जाते हैं या किसी भी तरह से किसानों का सहयोग करते हैं तो आप मुझे वो वीडियो बना करके भेज दीजिए, क्योंकि अभी मैं आपके पास नहीं पहुंच पाऊंगा, दिल्ली जा रहा हूं। तो आप वीडियो बना करके भेज दीजिए, वो आपकी आवाज़ आम जन तक, जन जन तक, जनता तक मैं पहुंचाने का काम करूंगा, K Haryana पहुंचाने का काम करेगा।
किसान एकता जिंदाबाद। किसान एकता जिंदाबाद। किसान एकता जिंदाबाद। काले कानून वापस लो। काले कानून वापस लो।
किसान एकता जिंदाबाद। किसान एकता जिंदाबाद। किसान एकता जिंदाबाद। किसान एकता जिंदाबाद। काले कानून वापिस लो। काले कानून।
चलिए चलिए, किसान एकता जिंदाबाद, काले कानून वापस लो के नारे के साथ अब यहाँ से रवानगी लेते हैं।
जय जवान जय जवान जय जवान जय।
आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद।